नाउ तो मैंने आपको ड्रूप बता दिया। नेक्स्ट फ्रूट है ड्रूप में देखो देखो मेन बात क्या है ना कि आपको Fleshy पार्ट याद रखना है। एडिबल सॉरी एडिबल पार्ट याद रखना है। ड्रूप में एडिबल पार्ट कौन था? अभी बताए। ड्रूप में एडिबल पार्ट था पल्पी या फिर बोलो Fleshy गुद्देदार मीजोकार्प यही इसमें एडिबल पार्ट है मीजोकार्प किसमें? मैंगो में। इसका दो फ़ेमस एग्जांपल मैंगो में। और कोकोनट में कौन था एडिबल पार्ट? बोलो जल्दी से, अतीक। एंडोस्पर्म।
एंडोस्पर्म।
तो अब आपका डिपेंड करता है, आप खाते हो या पीते हो? तो पीते हो तो क्या पीते हो? लिक्विड एंडोस्पर्म। और खाते हो तो क्या खाते हो? सेलुलर एंडोस्पर्म। और वो तो लिक्विड वाला फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। तो मैं कॉमनली लिख देता हूँ एंडोस्पर्म, चलेगा? चलेगा? तो कल को आपसे कोई पूछ दे नारियल का लड्डू बन रहा है, तो नारियल का लड्डू बनाने में तो आप पानी तो यूज़ करोगे नहीं नारियल का, क्या यूज़ करोगे? कर्नल या कोपरा, ठीक है। और अगर कल को कोई बोलेगा कि आ, कोई ड्रिंक पार्ट ले रहा है नारियल से, तो ज़ाहिर सी बात है क्या कोकोनट मिल्क है कि नहीं, तो वह पार्ट। अच्छा, इसमें कौन सा ऐसा पार्ट है जहाँ पर साइटोकाइनेसिस नहीं होता, कैरियोकाइनेसिस लगातार होते रहता है, तो वो पार्ट है free nuclear endosperm white part, coconut milk, ठीक है। ये सवाल बच्चे ने जब मैं सेल पढ़ा रहा था ना, सेल साइकिल, तब भी पूछा था किसी ने, और मैंने कहा था समय आने पे बताऊँगा, हर चीज का समय होता है, आज बताया ना, हर चीज का समय होता है, टाइमिंग सही रखो, टाइमिंग सही होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन है हमारा बेरी, ठीक है। तो देखो बेरी में क्या होता है कि <clears throat> अच्छा इसमें क्या था कि ये मोनोकार्पेलरी ओवरी से डेवलप कर रहा था, ये कोई पूछता नहीं। इसमें मोनोकार्पेलरी से भी कर सकता है और मल्टीकार्पेलरी सिनकार्पस से भी कर सकता है, सिंपल फ्रूट है तो उसी से करेगा ना, ठीक है। सुपीरियर इंफीरियर तो आपको मैंने पहले ही बता दिया, आप याद कर लोगे, इसमें जो है सुपीरियर ओवरी होता है, ठीक है। चलो, क्योंकि सोलेनेसी फैमिली का पॉपुलर सब एग्जाम्पल इसमें है। नाउ इसमें अब आपको क्या समझना है, वही पार्ट एपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प। तो उससे पहले हम आपको एग्जाम्पल ही समझा देते हैं। अच्छा इसमें एग्जाम्पल क्या बताया मैंने, फेमस एग्जाम्पल बोलो, मैंगो एंड कोको नट। और इसमें फेमस एग्जाम्पल हम आपको याद करने के लिए बोलेंगे कि आप टमाटर और बैगन याद रख लो। बाकी एग्जाम्पल तो गुआवा भी इसी में आता है और भी कई सारे फ्रूट आते हैं, ठीक है। आप टोमेटो और ब्रिंजल याद रख लो, ब्रिंजल। तो अब एक बात बताओ, आपको मैंने एक दिन कहा था जिसको आप सब्जियाँ मानते हो वो आप अपने हिसाब से उसको सब्जियाँ मानते हो, और जिसको आप फ्रूट मानते हो आप उसको अपने हिसाब से फ्रूट मानते हो। देखो आज मैं बोटनी में टोमेटो और ब्रिंजल को भी फ्रूट बता रहा हूँ, जबकि आप इसको क्या मानते हो, सब्जी, ठीक है। भाई ये फ्रूट है यार ये, ठीक है। Botanically tomato and brinjal are fruit. Now कि टोमेटो और ब्रिंजल को बेरी में क्यों रखा है, तो सिंपल Fleshy, फिर बेरी अलग से कैटेगरी क्यों बनाया, बाबा भी इसी में आता हटाओ। तो टोमेटो ब्रिंजल ध्यान रखो, ध्यान में रखो, ठीक है। सो दोनों सोलेनेसी का फैमिली का एग्जांपल है, पता है कि नहीं।
अरे टमाटर हो, बैगन हो, मिर्च हो, आलू हो, सब सोलेनेसी में आता है, ठीक है। तो टोमेटो और ब्रिंजल बेरी का एग्जांपल, इसमें क्या होता है कि एपिकार्प काफी पतली होती है और अलग-अलग कलर की होती है ड्यू टू डिफरेंट क्रोमोप्लास्ट। जैसे बैगन बैगनी कलर का होता है, कई बार ग्रीन भी होता है, टमाटर लाल होता है, स्टार्टिंग में ग्रीन होता है, तो due to different chromoplast different colour की होती है, ठीक है। नाउ कि, अ, जो एपिकार्प होती है जनरली एडिबल नहीं होता है, ठीक है, जनरली एडिबल नहीं होता है, लेकिन लोग खा लेते हैं, वो अलग बात है। आपने देखा होगा कई सारे लोगों को कि, अ, खास करके चोखा बनाने वक्त तो बैगन का एपिकार्प हटा ही देते, ठीक है। तो जो आप हटा रहे हो वो एपिकार्प, और कई सारे लोग तो सब्जी बनाने के बाद भी एपिकार्प नहीं खाते हैं, केवल अंदर का मीजो और एंडोकार्प खाते हैं जो कि फ्लैसी होता है, उसको पका देने के बाद टेस्टी लगता है, फ्लैसी होता है, वो खाते हैं, ठीक है। और टोमेटो में भी क्या है कि जनरली लोग जब सलाद उलाद खाते हैं तो कुछ लोगों को क्या होता है कि बाहर वाला पार्ट भी छिल छिल के हटा देते हैं, देखना, और कुछ लोग खा लेते हैं। तो जनरली एपिकार्प एडिबल नहीं होता, लेकिन कई बार खा लेते हैं तो वो अलग बात है। तो एडिबल पार्ट अगर आपसे पूछेगा तो आप बोलोगे here edible part is fleshy, meso and endocarp, दोनों एडिबल होता है, मीजो एंड एंडोकार्प दोनों गुद्देदार होता है। इसमें जो ध्यान रखने वाली बात है, ये क्या था, सिंगल सीडेड, अरे सिंगल सीड था, चाहे कोकोनट हो मैंगो, लेकिन ये मल्टी सीड है, ये मल्टी सीडेड है। टमाटो में कितने सारे सीड दिखते हैं देखो, ब्रिंजल में कितनी सारी सीड दिखती है, मल्टी सीडेड है। नाउ टोमेटो और ब्रिंजल में जो आपको एक बात ध्यान रखना है, देखो जो होता है क्या है, इसकी सबसे बाहर एपिकार्प, कच्चा टमाटर या कच्चा बैगन समझो, सबसे बाहर एपिकार्प, उसके अंदर मीजो, उसके अंदर एंडो। एंडो बहुत छोटा सा पार्ट होता है, बहुत ज्यादा नहीं होता, ज्यादा पार्ट मीजो होता है, ठीक है। और एंडोकार्प, एंडोकार्प से कई सारे प्लेसेंटा, और प्लेसेंटा से क्या जुड़े होते हैं, ovule. After fertilization ovule converted to seed. तो जब फ्रूट मैच्योर होता है ना, तो मीजो और एंडोकार्प फ्लैसी होने लगता है, गुद्देदार होने लगता है, और जूसी, एंडोकार्प तो खास करके जूसी होने लगता है। टमाटर का जो जूस होता है वो एक्चुअली एंडोकार्प है, वो पूरी तरीके से जूसी हो जाता है, ओके। और अब होता है क्या, जब वो जूसी पार्ट बन जाता है एंडोकार्प और मीजोकार्प भी गुद्देदार हो जाता है, तो सीड प्लासेंटा से डिटैच हो जाता है और इधर उधर बिखर जाता है। कहीं मीजोकार्प में इधर घुस गया, उधर घुस गया, बैगन में देखना इधर सीड उधर सीड इधर सीड उधर सीड। तो इंपॉर्टेंट बात यही है कि यहाँ पे इनिशियली जब फूड मैच्योर नहीं था, initially seed attach with placenta, but after maturation seed spreaded in fleshy meso and endocarp. ये था आपका बेरी। चलिए एक एक करके मैं आपको बताते जाता हूँ और नोट से दिखाते जाता हूँ। बेरी देख लो एक बार नोटबुक में।
देख लो, ये रहा Berry, ठीक है। और एग्जांपल में जो टिक लगा रहा हूं उतना ही ध्यान रखो, वो मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। डेवलप फ्रॉम मोनोकार्पेलरी और मल्टीकार्पेलरी सिनकार्पस ओवरी, ठीक है। अच्छा, प्लासेंटेशन तो पहले बता रखा है यार, सोलेनेसी फैमिली में एक्साइल, सोलेनेसी में एक्साइल मान सोली, एक्सिस पे सोली याद करो, हस्बैंड से लड़ाई हुई थी, छत पे जाके एक्सिस पे सोली, सोलेनेसी याद है, सोली, ठीक है। तो axile. Now epicarp is thin and normally meso and endocarp is pulpy या फ्लैसी, गुद्देदार हो जाता है, ठीक है। Initially seeds are attached with placenta of fruit, but after maturation these seeds get detached from the placenta and spreaded normal randomly in fleshy part. और fleshy part कौन है? मीजो और एंडोकार्प। फेमस एग्जांपल है टोमेटो ब्रिंजल। अदरवाइज आपका केला, ग्रेप्स, गुआवा इसी में आता है। आपकी औकात हो तो याद रखना, और औकात के बाहर कोई काम नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो यही आपका लिमिटेशन है। औकात मतलब क्या? लिमिटेशन। लिमिट के बाहर अगर हिम्मत हो तो याद रखना, नहीं तो भूल जाओ इसको, ठीक है, जरूरी नहीं, ये याद रखो, टोमेटो ब्रिंजल। और एडिबल पार्ट भाई मीजो और एंडोकार्प एडिबल पार्ट, ठीक है। चलिए तो तीसरा लेते हैं एग्जाम्पल, मतलब तीसरा कैटेगरी लेते हैं। तीसरा कैटेगरी कौन है? Pepo. देखो Pepo का एग्जाम्पल मैं आपको पहले बताता हूँ, एग्जाम्पल से ज्यादा समझ में आता है। कुकरबिटेसी का पूरा का पूरा मेंबर, पूरा कुकरबिटेसी, कुकर बीट्स, जितने भी कुकर बीट्स हैं सब इसी में आएंगे। वाटरमेलन है, है? एक मतलब खीरा हो गया, ककड़ी, ये सब इसी में आ जाएगा, ठीक है। आ, आ, जितने भी मतलब कि कुकर बीट्स में जो कुछ भी आ रहे हैं वो सब कुछ कुकरबिटेसी वाले सब Pepo में आ जाएंगे, ठीक है। नाउ इसमें खास बात क्या है? इसमें खास बात यह है कि इसमें प्लासेंटेशन, अच्छा कोई बताएगा इसमें प्लासेंटेशन कैसा होता है? रीवा बताओगे प्लासेंटेशन कैसा होता है कुकरबिटेसी में? बोलो अतीक बताओगे?
सर याद नहीं आ रहा अभी।
पैराइटल।
पैराइटल, शाबाश। इसमें पैराइटल होता है। प्लासेंटेशन Pepo के, Pepo का एग्जांपल है कुकर बीट्स, तो प्लासेंटेशन पैराइटल होता है, मगर दिखता एक्साइल होता, पैराइटल है, एक्साइल नहीं होता है, दिखता एक्साइल है। बोलोगे ऐसा कैसा? अच्छा एक्साइल पैराइटल क्या होता है सब बहुत अच्छे से बता चुका हूँ, बता चुका हूँ, ठीक है। दिखता एक्साइल क्यों है? प्लासेंटा जो होता है ना, प्लासेंटा ना फूल जाता है, और प्लासेंटा के फूलने की वजह से वहां पे चैम्बर्स बनने लगते हैं, उसकी वजह से, प्लासेंटा के फूलने की वजह से पैराइटल प्लासेंटेशन दिखने लगता है एक्साइल, लेकिन वो एक्चुअल में एक्साइल नहीं। ओके, तो ये बात ध्यान रखना है। बाकी एग्जाम्पल तो कुकर बीट्स में आप जान ही रहे हो सबके सब, ठीक है। तो ये है Pepo, ठीक है। देख लो Pepo जल्दी से, मैं एक एक करके बताते जा रहा हूं, आप ध्यान दिमाग में सेट करते चलो।
तो ये रहा Pepo. सारी बातें जो काम किया मैंने लिख दिया है। अच्छा ये तो याद रहे तो ठीक है। Tricolporate syncarpous inferior ovary inferior ovary तो पहले भी बता रखा है, हटाओ। तो <laughs> यूनिलोक्यूलर होता है, चैम्बर एक होता है, ये सब भी पहले बता रखे हैं। जो नहीं बताया पहले वही बता रहे हैं। पैराइटल प्लासेंटेशन होता है बट दिखता एक्साइल है due to swelling of placenta. Example Cucurbitaceae, जैसे वाटरमेलन है, पंपकिन है, बिटर गार्ड, मस्क लेमन, ये सब कुकरबिटेसी का एग्जाम्पल है, ठीक है। मतलब ये सब के पास Pepo फ्रूट होता है। नो अच्छा एडिबल पार्ट अगर इसमें से पूछे तो क्या बोलोगे? एडिबल पार्ट मीजो और एंडोकार्प होता है। नहीं लिखे चाहो तो लिख लेना, लेकिन पता है कई बार लोग इसका एपिकार्प भी खाते हैं, खाते ही कीड़ा में आप एपिकार्प छिल के हटाते भी हो या फिर नहीं भी हटाते हो। जब हाई फाई फैमिली खाती है तो एपिकार्प हटा देती है, गरीब फैमिली खाती है तो एपिकार्प नहीं हटाती। अच्छा कद्दू में तो हर कोई एपिकार्प हटाता है, लेकिन पता है आपको कई जगह एपिकार्प भी खाया जाता है, लेकिन कद्दू के सब्जी के साथ नहीं। कद्दू के एपिकार्प का भुजिया बहुत मस्त बनता है, बनाकर कभी देखना। जैसे आलू का भुजिया बनता है ना, लंबा लंबा सा काट के, ऐसा ऐसा वाला आलू का भुजिया बनता है ना, लंबा वाला, तो ऐसे ही कद्दू का एपिकार्प का भुजिया बहुत टेस्टी बनता है, ठीक है। हमने खाया है तो कई बार एपिकार्प भी खाते हैं, लेकिन एक्चुअल में एडिबल पार्ट मीजो और एंडोकार्प ही होता है। बाकी खाने को तो आप कुछ भी खा लो, ठीक है, ठीक है। जैसे हम एपिकार्प कद्दू का खाते हैं, कद्दू पसंद नहीं लेकिन कद्दू का एपिकार्प का भुजिया पसंद है भाई, हमें बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। Now next one, next one है पॉम। मैंने पॉम पहले भी बताया, याद हो तो, इसका चर्चा पहले हो चुका है, तो बताओगे कहाँ इसका चर्चा आज भी हुआ है, तो बताओगे कहाँ?
पार्थेनोकार्प्स।
हाँ पार्थेनोकार्प। चलो अतीक, पोम का एग्जाम्पल ही बता दो तुम।
Banana, grapes.
नहीं जी, हम पोम कह रहे हैं, पोम, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट नहीं पूछे।
Sir apple sir.
apple, हाँ एप्पल। हम पार्थेनोकार्पी में कहे थे कि जो पार्थेनोकार्पी इंड्यूस करते हैं वो ऑक्सीजन से करते हैं, लेकिन पॉम जो ग्रुप होता है फ्रूट का, जो सिंपल Fleshy का एक ग्रुप है, उसके अंदर जिब्रेलिन से करते हैं, वहां पे इसका नाम है। एप्पल और guava, apple G U A V A, apple और गुआवा पॉम के अंदर। इसकी खासियत क्या है, इसको क्यों पॉम बोला? देखो भाई, बात तो है कि ये एप्पल है या गुआवा है, ठीक है, ओवरी भी पार्टिसिपेट कर रहा है फ्रूट फॉर्मेशन में, fertilised ovary, but along with ovary, ovary को पूरी तरीके से थैलेमस कवर कर लेता है और वो फ्रूट का मेजर पार्ट थैलेमस ही होता है और एडिबल पार्ट थैलेमस ही है, एडिबल पार्ट थैलेमस ही है।
आप जो सेब देखते हो ना, सेब, नीचे जो डंठल होता है, स्टॉक, डंठल, वो तो पेडिसल है। डंठल के ऊपर आ जाओ, डंठल के ऊपर जो भी पार्ट एक्सटेंशन है वो पेडिसल का ही पार्ट ऊपर एक्सटेंड हुआ है, तो क्या होगा, वो पूरा का पूरा क्या हुआ होगा, कार्पेल, जिसमें ओवरी, ओवरी नीचे की तरफ, फिर स्टाइल और ऊपर स्टिग्मा सूख जाता है। इनिशियली तो रहता भी है, फिर स्टिग्मा सूख जाता है। तो ओवरी छोटा सा पार्ट था, उसे कई सारे क्या लगे हुए थे, सीड, मल्टी सीडेड, ठीक है। तो ओवरी को पूरी तरीके से कवर कर लिया है थैलेमस, और उसके ऊपर थोड़ा सा क्या स्टाइल और स्टिग्मा वो सूख जाता है, ठीक है। और उसका चारों ओर से जो गुद्देदार पार्ट होता है वो एक्चुअली थैलेमस है, एडिबल पार्ट थैलेमस, यही इसकी खास बात है। और पॉम में क्या याद रखोगे कि अगर आपको इसमें सीडलेस फ्रूट बनाना है, एप्पल में सीड नहीं चाहिए आपको, ठीक है, तो वहां पे आपको ऑक्सिन का ट्रीटमेंट नहीं देना है, जिबरेलिन का देना है। ये प्लांट हार्मोन में भी पढ़ा दूंगा, don't worry. तो पॉम को देख लो, पॉम, ये रहा पॉम, ठीक है। तो देख लो इसमें सारी बातें मैंने बता दी है। <clears throat> क्या है वो तो आप याद रख लेना, ये सब मल्टीकार्पल कार्पस वो कोई पूछेगा नहीं वैसे। अच्छा, इंफीरियर ओवरी होता है, पहले बता चुका हूँ, याद है? अरे वो कॉम्पो की शादी में बाराती नाराज हो गए थे, याद है? बाद में क्या आया था, एप्पल गुआवा सब आया था ना, एप्पल पियर वगैरह सब भी आया था, ठीक है। इंफीरियर ओवरी, ये, ये तो छोड़ो, पहले का बात है। ये देखो, thalamus covers enlarged, thalamus becomes enlarged and covers entire ovary and forms the major part of the fruit. और इसी वजह से ये फ्रूट फॉल्स फ्रूट था, याद है? क्योंकि यहाँ थैलेमस जो कि अदर देन ओवरी है, थैलेमस फ्रूट फॉर्मेशन में भाग ले रहा है। एग्जाम्पल एप्पल और पियर, फेमस क्वेश्चन है कि एप्पल और पियर का एडिबल पार्ट क्या होता है, आंसर is thalamus. बोलो no. Next one, next one क्या है? नेक्स्ट वन है Hesperidium. हाँ भाई, इसमें क्या है? <clears throat> इसमें अच्छा एग्जाम्पल पहले बता देता हूँ, सिट्रस फ्रूट, दो चार सिट्रस फ्रूट का एग्जाम्पल बता दो आप लोग, दो चार बात एग्जाम्पल तो बता ही सकते हो भाई। लेमन है,
Lemon orange.
Orange है। अच्छा याद रखना, मस्क लेमन कुकरबिटेसी का एग्जाम्पल है, मस्क लेमन अलग चीज है, लेमन नहीं है वो। सर्च कर लेना मस्क, मस्क लेमन का फिगर, आपको पता चल जाएगा, आपने देखा भी होगा, सब्जियों में आता है, ठीक है। और ये लेमन है वो Hesperidium है, ठीक है। हाँ, इसमें क्या होता है, खास बात क्या है इसमें, समझना ध्यान से। अच्छा, इसका प्लासेंटेशन कैसा होता है, एक्साइल, ये बात तो पहले बता चुके हैं, प्लासेंटेशन इसका एक्साइल होता है। इसमें खास बात क्या है ना, इसका जो एपिकार्प होता है, एपिकार्प पूरी तरीके से मोटा और लेदरी हो जाता है, लेदर जैसा होता है, लेदर। और इसकी एपिकार्प कब छूओगे ना, बड़ा सॉफ्ट लगेगा, सॉफ्ट दबाने के मामले में नहीं, छूने के मामले में, मतलब यूं समझो ना, उसको ऐसे बोलो, चिकना बोलो, चिकना, चिकना बोलो, एकदम चिकना लगेगा। कारण पता है, इसकी एपिकार्प में बहुत सारे ग्लैंड्स होते हैं और वो ग्लैंड ऑयल ग्लैंड होते हैं।
जिसके अंदर कई सारे ऑयली सिक्रीशंस रिलीज़ होते हैं, जिसकी वजह से एपिकार्प नारंगी का या नींबू का बड़ा ही एकदम चिकना टाइप का होता है, ठीक है। तो ये हुआ एक बात एपिकार्प। तो बताओ उसको खाता है कोई? कोई नहीं खाता, नॉन एडिबल पार्ट है। एपिकार्प से ही अटैच होता है मीजोकार्प। आप नींबू का छिलका छीलो या संतरा का छीलो, संतरा तो था पता नहीं खा गया, हाँ ठीक है, आप छीलो, उसके अंदर जो बाहर नारंगी है, नारंगी कलर, अंदर जो व्हाइट कलर है वो है मीजोकार्प, उसी के साथ अटैच्ड है, उसी के साथ अटैच, यानी कि मीजो और एंडो, मीजो और एपिकार्प अटैच्ड है, लेकिन एपिकार्प में कई सारी ऑयल ग्लैंड्स है जो ऑयली सिक्रीशन रिलीज़ कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट, अब वो वाली जो पार्ट है क्या, जो संतरे के, अच्छा यानी कि एपिकार्प फाइबरस टाइप का हो गया है ना, वो उसके साथ अटैच है। अब उसके अंदर जो नींबू का पार्ट है या फिर संतरे में अच्छे से दिखेगा, वो जब मेम्ब्रेन होता है, जिसको जब आप संतरा खाते हो, चबाते हो, लास्ट में आपको लास्ट में कुछ मेम्ब्रेन जैसा लगता है, या तो आप उसको फेंक देते हो या तो उसको भी चबा जाते हो, चबा जाते हो ना, वो एक्चुअल में एंडोकार्प था। यानी कि एंडोकार्प यहाँ पे मेम्ब्रेनस है, जो वो जैसे कि मान लो, रुको मैं ला के दिखाऊँगा, अरे मान लो ये संतरा है ना, संतरा का एक फांक बना रहा हूँ, ये संतरा का एक फांक, एक फांक है ना, तो इसके अंदर क्या होता है, ये एंडोकार्प है, इसके अंदर कई सारे क्या होते हैं, हेयर लाइक जूसी हेयर, इसके अंदर क्या होता है, जूसी हेयर अरेंज होता है। तो एक्चुअल में ये क्या है, ये है मेम्ब्रेनस एंडोकार्प, और एंडोकार्प के इनर सरफेस में ही ये क्या है, hairy juicy endocarp, hairy juicy structure. और पता है एक्चुअल में एडिबल पार्ट तो ये है, एक्चुअल में एडिबल पार्ट ये है, टेस्टी ये होता है। लेकिन हम लोग क्या होता है ना, आस्कत की वजह से इसको हटाते नहीं है, ये भी खा लेते हैं। लेकिन कई सारी फैमिली में ये इसको हटा दिया जाता है, या कई सारे लोग शौक से क्या करते हैं, यहाँ से इसको फाड़ते हैं और केवल उस हेरी पार्ट को छील के खा लेते हैं और बाकी चीज फेंक देते हैं। कई सारे लोगों का आदत में होगा ये चीज, ठीक है। तो एक्चुअल में edible part hairy juicy structure होता है और एंडोकार्प मेम्ब्रेनस पार्ट एडिबल नहीं होता है। यानी कि Hesperidium में एपिकार्प, मेसोकार्प और एंडोकार्प एडिबल होता ही नहीं। एडिबल पार्ट तो यहाँ पे क्या है, हेरी जूसी पार्ट एडिबल, ठीक है ना, यानी कि एंडोकार्प का एक पार्ट एडिबल ही मानो, ठीक है। तो ये हो गया क्या आपका Hesperidium, एग्जाम्पल लेमन ऑरेंज, ठीक है। देख लो एक बार जल्दी से नोटबुक से। प्लासेंटेशन पहले से ही पता है, एक्साइल, ठीक है, ये देख देख लो एक्साइल प्लासेंटेशन, एपिकार्प ठीक होता है, लेदरी होता है और कई सारे ऑयल ग्लैंड होता है। मेसोकार्प व्हाइट फाइबरस होता है और अटैच्ड विथ एपिकार्प। वो जो फाइबर फाइबर निकले होते नहीं होते नारंगी से फाइबर फाइबर जो अंदर निकले होते हैं, वही तो मेसोकार्प।
और एंडोकार्प क्या होता है? मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है, लेकिन उसकी कुछ पार्ट अंदर की तरफ़ प्रोजेक्ट्स इनवर्ड, अंदर की तरफ़ मुड़ती है और कई सारे चैम्बर्स बनाती है। और उस चैम्बर्स के अंदर ग्लैंडुलर जूसी हेयर, जिसके अंदर कई सारे ग्लैंड्स हैं जो जूस बना बना के रिलीज़ कर रहा है उस हेयर में, वो प्रेजेंट होता है इनर साइड ऑफ़ एंडोकार्प में, और वही होता है Hesperidium का एडिबल पार्ट। तो ये हुआ आपका ऑरेंज, लेमन और सिट्रस। ठीक, now next कौन सी कैटेगरी है? आ यहाँ। नेक्स्ट है Balausta. Balausta का मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, सीधा आ जाओ एग्जांपल पे। पॉम ग्रेनेड, ये किसका इंग्लिश है पता है किसी को? कोई बताएगा? अनार।
सर अनार।
हाँ अनार, ठीक है। अब आपको भी पता है कि अनार में हम सीड खाते हैं, नहीं पता है तो जान लो, अनार में हम लोग सीड खाते हैं। यस। अब रही बात कि <clears throat> Balausta को क्यों वाला कैटेगरी में लिया है, यहाँ पे पूरा का पूरा पेरिकार्प ही नॉन एडिबल है। देखो यहाँ तो मीजोकार्प खा भी रहे थे मैंगो में, मैंगो में मीजोकार्प खा रहे थे, ठीक है। कोकोनट में पेरिकार्प नहीं खा रहे हैं, सीड खा रहे हैं। इसमें आ जाओ, इसमें एपिकार्प नहीं खा रहे, लेकिन मीजो एंडोकार्प तो खा रहे हो। इसमें आ जाओ, इसमें भी मैंने कहा मीजो और एंडोकार्प खा रहे हो। इसमें आ जाओ, इसमें तो थैलेमस खाते हो खैर, ठीक है, और थैलेमस के बाहर ही एपिकार्प बन जाता है कई बार, हालाँकि वो ट्रू एपिकार्प नहीं है, ठीक है। यहाँ पे थैलेमस एडिबल पार्ट है। Hesperidium में एंडोकार्प का अंदर वाला पार्ट जो हेरी पार्ट है वो खा रहे हो, यहाँ पे आप पूरी तरीके से पेरिकार्प नहीं खा रहे हो। अब बताते हैं अनार आ जाओ, अनार देखो, अनार में जो लाल लाल पार्ट है बाहर, जो थोड़ा सा हार्ड होता है, उतना हार्ड नहीं होता लेकिन हार्ड होता है, ठीक है, नारंगी की तुलना में हार्ड होता है, यूँ सकते हो। तो वो जो लाल लाल पार्ट है वो एपिकार्प, ठीक, उसके अंदर लाल पार्ट से ही अटैच्ड अंदर व्हाइट पार्ट हार्ड के साथ है जो अटैच्ड है वो है मीजोकार्प, यानी कि एपिकार्प मीजोकार्प यहाँ पे भी फ्यूज्ड है, ओके। अब उसके अंदर एकदम पतला पतला मेम्ब्रेन जैसा कोई पार्ट होता है, अनार में देखो अरे इधर से उधर इधर से उधर बिखरे रहते हैं, वो एंडोकार्प। तो ना पेरिका पेरिकार्प ना एपी ना मीजो ना एंडो, कुछ नहीं खाते हम। खाते क्या है? सीड। और अब मैं आपको हकीकत बताता हूँ, जब मैं आपको सीड पढ़ाऊँगा प्लांट प्रोडक्शन में, तो सीड का दो पार्ट होता है, एक होता है आउटर सीड कोट और एक होता है inner seed coat. Outer seed coat को कहते हैं टेस्टा और इनर सीड को कहते हैं, इस सीड कोट को कहते हैं टेगमेन। हम लोग अनार में टेस्टा खाते हैं, टेगमेंट काफी रिड्यूस्ड होता है और टेस्टा काफी डेवलप्ड होता है। और अनार के सीड में जो टेस्टा है वो जूसी हो जाता है, Fleshy हो जाता है, थोड़ा जूस टाइप का भरा रहता है उसमें कंटेंट, वही खाते हैं। समझ में आया? तो यहाँ एडिबल पार्ट क्या है? टेस्टा। लो मैं लिख देता हूँ, एडिबल पार्ट क्या है?
टेस्टा। चलो एक बात बताओगे, टेस्टा क्या? Part of seed, seed coat. Atiq बताओ, अगर हम Balausta फ्रूट में पार्थेनोकार्पी करें तो ये यूजफुल होगा या यूजलेस होगा?
यूजलेस।
यूजलेस, क्योंकि आप एडिबल पार्ट ही नहीं बनने दोगे, समझ रहे हो? क्योंकि यहाँ एडिबल पार्ट ही सीड है और आप उसी को हटा रहे हो तो ये तो यूजलेस हो जाएगा ना। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा जा चुका है, ठीक है। तो देख लो Balausta, ये रहा Balausta.
सर तो हम लोग ऐसा बोलेंगे ना कि जो सीडलेस है उसी में हम लोग पार्थेनोकार्पी करेंगे।
सीडलेस में पार्थेनोकार्पी करेंगे नहीं, ऐसे फ्रूट में पार्थेनोकार्पी करेंगे जहाँ एडिबल पार्ट सीड नहीं है,
इसमें मतलब दो तारीख में का पेपर आया
जहाँ एडिबल पार्ट सीड नहीं है, जैसे एप्पल, जैसे ग्रेप्स, इसमें आप करो। ग्रेप्स में तो वैसे नहीं होता, नेचुरल पार्थेनोकार्पी हो जाता है। एप्पल में करो, पियर में करो, इनके अंदर आपको सीड नहीं चाहिए, कद्दू में करो, इनके अंदर सीड पार्ट एडिबल नहीं है, सीड एडिबल पार्ट नहीं है, तो आपको सीड हटाने में प्रॉब्लम आती है ना फ्रूट में, तो आप वहाँ पार्थेनोकार्पी कर दो, सीड बनेगा ही नहीं, समझ रहे हो? तो वहाँ ये पार्थेनोकार्पी यूजफुल होगा। देखो पार्थेनोकार्पी से रिलेटेड तीन वर्ड है, सुना ध्यान से, चाहो तो नोट्स में कहीं लिख लेना। एक वर्ड है पार्थेनोकार्पी यूजफुल, सुना ध्यान से। एक है पार्थेनोकार्पी यूजलेस, और एक है पार्थेनोकार्पी नॉनसेंस, समझना ध्यान से। यूजफुल तो कहाँ होगा? जहाँ पर आपको एडिबल पार्ट सीड नहीं है, that means seed not edible part, वहाँ यूजफुल होगा। यूजलेस कहाँ होगा? मतलब कि आप किए और वो उल्टे आप ही को नुकसान दे दिया। जहाँ पर सीड एडिबल पार्ट है, जहाँ पर सीड एडिबल पार्ट है फ्रूट का, वहाँ यूजलेस होगा, ठीक है। अच्छा, नॉनसेंस कहाँ होगा? पार्थेनोकार्पी करते हैं सीड नहीं बनने के लिए, जहाँ ऑलरेडी सीड, जिस फ्रूट में सीड नहीं बनता और वहाँ जाके आप ऑक्सीजन छिड़क रहे हो पार्थेनोकार्पी करने के लिए, तो पागल ही हो आप, मतलब आप नॉनसेंस हो, समझ रहे हो? तो ये कहाँ करते हैं? नॉन सीड फ्रूट में, जहाँ सीड बनता ही नहीं है, नॉन सीडेड फ्रूट में। चाहो तो आप अपने नोट्स में कहीं लिख लेना ये पार्थेनोकार्पी के बारे में। अब समझ में आया राजश्री?
Yes sir.
Screenshot ले लो, लिख लेना कहीं पे, ठीक है। हाँ ले लिए, वन टू थ्री क्लिक हो गया ना। मैं बता रहा था Balausta, देख लो। अच्छा, इन्फीरियर ओवरी से होता है, इस बात आप ध्यान रखना बाद में। एपिकार्प रेड होता है, आउटर हार्ड कवरिंग है, उतना हार्ड नहीं होता, ठीक है। Mesocarp white thin layer fused with epicarp. Endocarp very thin होता है, व्हाइट मेम्ब्रेनस लेयर होता है, और इन तीनों में कोई भी पार्ट एडिबल नहीं होता है, ठीक है। अच्छा एक बात, अनार में एक चीज देखो, जैसे मान लो ये अनार है, ये अनार है, आपने देखा होगा कि अनार में यहाँ पे ऐसे मुकुट होता है, ऐसे ऐसे करके, देखो ग्रीन कलर का, देखो क्राउन, क्राउन, क्या पता क्या है ये एक्चुअल में कैलिक्स, कैलिक्स फ्रूट के फट मतलब कि ओवरी के फर्टिलाइजेशन होने के बाद भी नहीं हटता। याद करो मैंने कहा था कई सारे फ्रूट में ना कैलिक्स आफ्टर फर्टिलाइजेशन भी नहीं हटता, ऐसा होता है। उसका एक एग्जांपल है अनार, ठीक है। नाउ तो ये क्राउन के पार्ट में होता है, परमानेंटली अटैच होता है अनार के साथ, फ्रूट के साथ, ठीक है। नाउ एडिबल पार्ट टेस्टा होता है जो आउटर सीड को होता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे पार्थेनोकार्पी यूजलेस होगा, ठीक है। और एग्जाम्पल है पोमेग्रेनेट, इसका बॉटनिकल नेम याद रख लेना, एक बार एग्जाम में पूछ लिया गया है, ठीक है, प्यूनिका ग्रेनेटम अनार का नाम, ठीक है। Now our last category of simple fleshy fruit and that is the Amphisarca. Example पहले बताया था ताकि आपको ध्यान आ जाए। उडी एप्पल, कोई बताएगा उडी एप्पल किसको कहते हैं? हाँ भाई बोलो, नहीं पता? बेल, अरे बेल, जिसका बेल पत्र चढ़ता है, भगवान शिव को चढ़ता है ना बेल पत्र, तो वो तो पत्ता हो गया। उडी एप्पल जो उसका फ्रूट होता है, उसका जूस भी बनता है, उसका बर्फ भी बनता है, आइसक्रीम भी आता है, ठीक है। तो ये उसका अलग अलग फ्लेवर का जूस मिलता है मार्केट में, ठीक है, तो वह है उडी एप्पल, ठीक है, बड़ा टेस्टी होता है, तो उसको उडी एप्पल कहते हैं, ठीक है, कॉमन भाषा में। फ्रूट के बिहाफ पे अगर हम सोचें तो वो एक्चुअल में Amphisarca है। Amphisarca को अलग कैटेगरी में क्यों रखा? आप एक बात गौर करो, अभी तक किसी भी फ्रूट में उडी एपिकार्प नहीं था। यहाँ तो एपिकार्प था भी तो एकदम मतलब कि गुद्देदार, मतलब कि गुद्देदार टाइप का ही था, भले एडिबल ना हो। यहाँ पे भी एकदम पतला था, यहाँ पे भी पतला ही था, यहाँ पे भी पतला ही होगा, और यहाँ पे लेदरी होगा। यहाँ पे उतना हार्ड नहीं है, वुड के जैसा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा हार्ड है। यहाँ पे एपिकार्प पूरी तरीके से हार्ड हो जाता, उडी हो जाता, उडी एकदम पूरी तरीके से हार्ड। और मीजोकार्प एंडोकार्प फ्लैसी होता है। मीजोकार्प तो उडी के साथ अटैच होता है, एक्चुअल में एंडोकार्प फ्लैसी होता है, उसमें कई सारे सीड भी होते हैं और उसी में कई सारे प्लासेंटा, प्लासेंटा होते हैं। तो यहाँ पे जो एडिबल पार्ट होता है वो होता है एंडोकार्प अलोंग विथ प्लासेंटा, ठीक है। तो इसको हम लोग रखते हैं Amphisarca. तो देख लो लास्ट कैटेगरी Amphisarca. अरे कहाँ गया नोट्स? ये रहा। अरे भाई नोट्स किधर चला गया? अभी तो था।
हम्म ये रहा Amphisarca ठीक है? देख लो Amphisarca में क्या है? एपिकार्प काफ़ी हार्ड है। Mesocarp fuse with epicarp endocarp fleshy होता है inner part of the fruit. और एडिबल पार्ट Fleshy endocarp तो है ही, साथ में प्लेसेंटा भी अंदर में होता है, वो भी खाते हैं हम लोग, ठीक है, मिला के, ठीक है? Example woody apple bel bel bel, ठीक है? तो आज मैंने आपको क्या पढ़ा है, मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको फ्रूट में क्या क्या पढ़ा दिया। इधर आ जाओ, याद करो क्लासिफिकेशन ऑफ़ फ्रूट, यहाँ से यहाँ से, ठीक है? तो सिंपल फ्रूट, एग्रीगेट फ्रूट और कंपोजिट, इसमें मैंने आपको ये पहले ही पढ़ा दिया। ये देखो साइकोनस सोरोसिस, तो ये तो पहले खत्म हो चुका था। नाउ आज मैंने आपके सामने क्या उठाया था, सिंपल फ्रूट, ये रहा सिंपल फ्रूट। आ जाओ, सिंपल फ्रूट का दो टाइप है, सिंपल फ्लैसी, सिंपल ड्राई। इसमें आज मैंने आपको सिंपल फ्लैसी खत्म कर दिया। सेवन टाइप्स के मैंने आपको बताया, Drupe, berry, Pepo, Pome, Hesperidium, Balausta, Amphisarca. इसका मेरे पास कोई ट्रिक नहीं, मैंने बनाया नहीं, आप बनाओ तो मुझे भी बता देना, मुझे ऐसे डायरेक्टली याद है, ठीक है। एक आध याद रख है ट्रिक तो मैं बता देता हूँ। बेरी जैसे कि दुश्मन होता है तो कहते हैं कि टमाटर और बैगन ज्यादा नहीं खाना चाहिए, स्टोन होता है, डॉक्टर कहते हैं ना, तो इससे मैंने याद रखा है बेरी, ठीक है। बाकी और कोई ट्रिक है नहीं, आप बना लेना तो बताना मुझे, ठीक है। नाउ हाँ बोलो,
सर शो नहीं कर रहा है। नोट्स शो नहीं हो रहा है।
क्या हुआ?
नोट्स शो नहीं हो रहा है।
नोट्स तो नहीं हो रहा है अतीक, अतीक नोट्स तो नहीं हो रहा है, है?
नो सर
अरे यार
वो आपका स्क्रीन दिख रहा है।
एक मिनट रुको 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 रुको, अब हो रहा है?
हाँ।
हाँ अब हो रहा होगा। अरे यार फिर से एक बार बता देते हैं, जाओ देखो यहाँ पे देखो मैंने तीन टाइप का फ्रूट बताया था, सिंपल, एग्रीगेट, कंपोजिट। कंपोजिट पहले ही पढ़ा चुके थे हम। कंपोजिट के दोनों टाइप देखो मैंने नीचे इसके जस्ट नीचे पढ़ा है, साइकोनस और सोरोसिस। आज मैंने स्टार्ट किया सिंपल, तो सिंपल में दो टाइप के थे, सिंपल फ्लेसी, सिंपल ड्राई। ये कल लेंगे, ये आज ले चुके हैं, ठीक है। इसमें सेवन टाइप्स के हम पढ़ा चुके हैं। ड्रूप है, ड्रूप पूरा अच्छे से बताए, बेरी है, Pepo है, पोम है, Hesperidium है, Balausta है और Amphisarca है, ठीक है। तो ये रहा आपका फ्रूट का सिंपल फ्लैसी फ्रूट। कल आने के बाद सिंपल ड्राई और जो एक बच गया है आपका एग्रीगेट फ्रूट, वो हम खत्म कर देंगे। और कल हम फैमिली स्टार्ट भी कर देंगे, फैमिली का कुछ बेसिक्स बात बता देंगे। जो बच्चा छुट्टी में रिवाइज किया होगा मॉर्फोलॉजी उसको मजा आएगा, जो नहीं किया होगा I can't your, मतलब कि अब मैं आपका किसी भी प्रकार का एक्सक्यूज भी नहीं सुनूँगा और मैं आपका किसी प्रकार का मदद भी नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। तो आपको मैं पहले होमवर्क दे दूं, पेज नंबर पेज नंबर 76 पे। हेडिंग नंबर 5.6 पूरा पढ़ लेना, पूरा पढ़ लेना, पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नाउ एनसीईआरटी में इसके आगे सीड दिया है डायकोट और मोनोकोट का, मैं इस चैप्टर में नहीं पढ़ाऊँगा, मैंने पहले बोला था। फिर उसके बाद स्टार्ट हो जाता है फैमिली वाला पार्ट, तो वो हम कल स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। लेकिन फ्रूट में अभी कुछ और भी बात है जो हमें कल बतानी है, देन उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। चलिए आज की पूरी लेक्चर में अगर किसी को कोई डाउट है तो बोलिए। सबसे पहले राजश्री बताओ, कोई डाउट है?
No sir.
हाँ बोलो।
नहीं सर कोई डाउट नहीं।
ठीक है तो जाओ, तुम जा सकते हो। अभिषेक को डाउट है?
No sir.
अतीक को डाउट है?
No sir.
Riva?
No sir.
चलिए ठीक है, इसके आगे हम कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। कल हम एग्जैक्ट पांच बजे स्टार्ट कर देंगे। चलिए मिलते हैं कल।
सर आप।